रिसेंटली अमेरिका और रशिया दोनों के बीच के रिलेशंस जो हैं वो थोड़े से ख़राब चल रहे हैं क्योंकि 14 मार्च को रशिया की एक फाइटर जेट ने फ्यूल डाल दिया ड्रोन पर, अमेरिकन ड्रोन पर, और उसको काफ़ी ज़्यादा नज़दीक से हिट कर दिया और उसको प्लेन में गिरा दिया। उसके बाद रशिया का ये कहना है कि उन्होंने क्या करा, ऑर्डर करा था उन्हें कि वो वहाँ पर, कि वो वहीं पर लैंड कर जाए, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं करा। उसके बाद फिर कुछ ही टाइम बाद 42 सेकंड की वीडियो रिलीज़ होती है जिसने पूरा इंसिडेंट कैप्चर करा होता है, जिसके अंडर जो है, जो रशियन फाइटर जेट है वो डंप करता हुआ देखता है फ्यूल को सी में। उसके बाद फिर ऐसे और अमेरिका के एयरफोर्स का ये कहना है कि इससे बहुत, इस कोलिजन से पहले भी काफ़ी बार ये देखा गया है कि जो S S U twenty seven का जो रशियन फाइटर जेट है, ये पहले भी फ्यूल डाल रहा था उस ओशन में और उसके बाद फिर एम क्यू नाइन के आसपास रेकलेसली और एनवायरमेंटली अनसाउंड अनप्रोफेशनल मैनर में उड़ रहा था। उसके बाद इंडिया का इसके क्या लिंक है? तो S U thirty M K I जो है, ये बैकबोन है इंडियन एयरफोर्स की। अब ये डिराइवेटिव है एस यू ट्वेंटी सेवन का। S U twenty seven Russian fighter jet है। अब इंडियन नेवी के पास एम क्यू नाइन ए भी है, लेकिन ये दो दो एम क्यू ए, दो एम क्यू नाइन ए हैं और ये लीज पर यानी रेंट पर लिए गए हैं। उसके बाद बाकी थर्टी की भी बात हुई थी, कुछ प्रपोजल्स रखे गए थे इनको प्रोक्योर करने के लिए, लेकिन जो अभी डिले होते जा रहे हैं। उसके बाद आर क्यू वन यानी एम क्यू वन जो है, इसको सबसे पहले उड़ाया गया था यूएस की एयरफोर्स ने 1995 में, लेकिन इसको रिटायर कर दिया गया था 2018 में और इसको रिप्लेस करके इसकी जगह ले ली थी रीपर यानी एम क्यू नाइन ने। उसके बाद इसको ऑपरेट दो जने कर सकते हैं, एक तो इसका पायलट है और दूसरा एयर क्रू मेंबर जो ऑपरेट करता है इसके सेंसर्स को और वेपन्स को। एम क्यू नाइन ए जो है उसको ऑपरेट करता है अमेरिका अमेरिका के पास है एम क्यू नाइन एस। उसके बाद UK, France, Italy, Netherlands, Spain. उसके बाद इंडियन नेवी के पास दो हैं जो उन्होंने 2020 में लीज पर लिए थे।